हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे और स्वागत है आपका फिर से मेरे नए वीडियो पे। और आज का वीडियो है, ये देखिए आपको दिख रहा है, ये खेत में बनाया गया है देसी घर। अभी दिखाएंगे आपको कैसे बनता है ये घर। ये देखिए काफ़ी अच्छा लग रहा है, देखिए किस तरह पैरा डाल के बनाया गया है और काफ़ी अच्छा है। आप लोग देखिए पूरा वीडियो, वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो जल्दी करिए, जल्दी करिए, आप लोग वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। अभी फिर फिर आ चुके हैं हम दोबारा खेत में और देखिए, ये देखिए आपके सामने दिख रहा है ये घर। देखिए साड़ी द्वारा ये ढका गया है, पहले बांस गाड़ा गया है चारों तरफ, बांस गाड़ के देखिए खड़ा किया गया है। उसके बाद ऊपर छपरा डाल दिया, पानी डाल दिया गया है, पैरा, जिससे कि बारिश मतलब धूप ना लगे, क्योंकि बारिश का मौसम है नहीं, बारिश पानी वानी तो बरसेगा नहीं। देखिए अंदर यहाँ मच्छरदानी लगी हुई है, देसी मच्छरदानी है, साड़ी से बनी हुई है। देखिए अंदर यहाँ बिस्तर लगा है, तकिया लगा है, फोन वोन रखा हुआ है। काफ़ी अच्छी व्यवस्था है यहाँ पे। रात में काफ़ी लोग सोते भी हैं, दादी लोग यहाँ पे सोती हैं। देखिए और आप लोग रहते हैं छत के ऊपर, लिंटर के ऊपर, एसी के अंदर ही, लेकिन यहाँ देखिए खेत में कैसे लोग रहते हैं। ये देखिए यहाँ पे चल रहा है पैरा और ये देखिए धान, देखिए पूरे खेत में ही काम चल रहा है। इस तरह की धूप में देखिए दादी किस तरह काम कर रही हैं, लेकिन आप लोग घर में आराम कर रहे हैं, किसी चीज़ की मतलब समझते नहीं है। देखिए इस तरह की धूप में काफ़ी लोग आपको देखिए किसान काम किसान लोग काम करते आपको दिखाई पड़ेंगे। तो आप लोग इनके लिए वीडियो लाइक करिए, कमेंट करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। और ले चलते हैं, आपको दिखाते हैं कैसे घर में गाँव में होती है खेती। और देखिए दादी दीदी लोग किस तरह सर पे रख के इतना वजन पैरा देखिए ढो रही हैं। अभी यहाँ पे धान कट चुका है पूरी तरह, और क्योंकि देखिए बांध बंध गया है, बंधने के बाद फिर ये घर जाएगा, फिर पीटेंगे। इसके पहले वाला वीडियो आपने देखा होगा, अगर देखा है तो कोई बात नहीं, अगर नहीं देखा तो जाके देख लो। पहला वाला वीडियो इसी के टॉपिक से मतलब रिलेटेड है और काफ़ी अच्छा वीडियो है, उसमें काफ़ी अच्छा व्यू भी गया है, आप लोगों ने सपोर्ट किया है, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। इसी तरह हमारा सपोर्ट करते रहिए। देखिए यहाँ पे देखिए किस तरह होती है गेंदा गेंदा की फूल की खेती है। देखिए चारों तरफ बांस से लगा के बांध दिया गया है कि जानवर अंदर ना आने पाए, क्योंकि इस समय जानवर जानवर काफ़ी मतलब बर्बाद कर रहे हैं। इस समय हर चीज़ को, हर फसल बर्बाद कर दे रहे हैं। ये देखिए चारों तरफ से साड़ी लगा के, बांस लगा के बांध दिया गया है। और देखिए यहाँ पे अंदर हो रही है गेंदे के फूल की खेती, काफ़ी अच्छा देखिए फूल है। ये देखिए आप लोग देख रहे हैं, यहाँ आम का पेड़ भी है, यहाँ देखिए आलू का लगा हुआ है। अभी जैसे धीरे धीरे आन का धान कट रहा है धीरे धीरे, फिर उसके बाद यहाँ पे आलू का मतलब अभी ले चलते और आप देखते रहिए, देखते रहिए। और ये देखिए यहाँ पे देखिए पैरा इकट्ठा हो गया है, ये वो पैरा इकट्ठा कर दिया गया है, इसको पीटे हैं। देखिए नीचे इसके आपको धान मिलेगा, दिखाते हैं। ये देखिए धान लगा हुआ है, नहीं देख पाए क्या? फिर से देखो और देखो, ये देखो अब साफ साफ देखो, ये धान है, ये धान यहाँ पीटा गया है, उसके बाद यहाँ पीट के इसे मूंद दिया गया है। और ये देखिए यहाँ पे जो पीटा हुआ जो पैरा था वो यहाँ पे रख दिया गया है। इसे अब भैंसी ही खाएगी और कोई काम नहीं आएगा, भैंसी के लिए स्टोर करके रख दिया गया और फिलहाल एक साल चलेगा, ये कोई दिक्कत उसमें नहीं होगी। और ये देखिए यहाँ पे बोरिंग है, पानी की व्यवस्था है। ये देखिए पानी इसी पंप से निकलता है।
ये देखिए इंजन लगा हुआ है, नीचे से बोर है, बाकी पूरी देखिए आपको गांव पूरा मैं घुमाऊंगा आज। ये देखिए यहाँ पे धान में नुकसान भी काफ़ी ज़्यादा हुआ। ये देखिए किस तरह धान सारे लेट गए हैं, ये बारिश की वजह से हुआ है, ज़्यादा पानी बरस गया इसी वजह से देखे हुआ भाई। अभी धान यहाँ पे आगे कटा नहीं हुआ है, पीछे कट गया है, धान भी कट रहा है और सब कुछ चल रहा है।
और अभी हम फिर जाने वाले हैं गांव और आपको दिखाएंगे फिर वहाँ पे क्या है, कैसे। देखिए गांव का नज़ारा काफ़ी अच्छा। देखिए यहाँ पे गाय भैंस बांधी हुई हैं और आपको जानवर यहाँ पे बहुत देखने पड़े देखने को मिलेंगे, क्योंकि हर घर में यहाँ पे आदमी लोग अपने अपने सुविधा के लिए, दूध माठा के लिए यहाँ पे भैंस मतलब भैंस है, गैया है, वो मतलब पालता है। और अभी दिखाते हैं आपको यहाँ पे गांव में आपको हर एक घर में, हर एक घर में आपको एक दो भैंस ज़रूर दिखाई पड़ेगी, क्योंकि गांव में काफ़ी अच्छा रहता है। ये देखिए यहाँ भी देखिए कितने ज़्यादा भैंसें बांधी हुई है। देखिए एक घर में पाँच छः भैंसें गैया बांधी हुई हैं। और अभी देखते रहिए पूरा वीडियो, वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए। अभी चलते हैं थोड़ा सा और आगे और दिखाते हैं क्या क्या है। और देखिए किस तरह यहाँ पे रास्ता है, बगल में नहरिया गई है पानी के लिए, और ये देखिए उसी रास्ते से बगल से हम जा रहे हैं। और आपको अभी नाला में देखिए कुछ नहरिया में कुछ मिलेगा नहीं, क्योंकि पानी वानी की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है। पहले पानी आता था जब धान लग रहा था, उस समय पानी यहाँ पे बढ़िया आ रहा था। अभी फ़िलहाल सब सूखा पड़ गया है पूरा नारिया। अभी हम जा रहे हैं, देखिए किस तरह यहाँ पे सकड़ी रास्ता है और काफ़ी दिक्कत भी हो रही है हमको गाड़ी चलाने में। एक तो एक एक हाथ से फ़ोन मतलब वीडियो बना रहे हैं और एक हाथ से गाड़ी चला रहे हैं, काफ़ी दिक्कत हो रही है। तो आप लोग देखिए वीडियो लाइक करिए, कमेंट करिए। देखिए यहाँ भी भैंस आपको बांधी मिलेगी। और अभी ये देखिए, अरे बाप रे लग गया, कोई बात नहीं, आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए, मुझे कुछ नहीं होगा। ये देखिए यहाँ भैंस आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेंगी गांव वगैरह में। अभी चलते हैं और आगे और देखते हैं कहाँ पे धान मतलब कट चुका है, कहाँ पे धान। अभी देखिए यहाँ पे देखिए धान कट भी चुका है और पूरा खेत जोता गया है। धान काटने के बाद खेत को जोता जाता है। काफ़ी लोग आलू लगाते हैं और काफ़ी लोग फिर गेहूं का मतलब गेहूं का भी वो करते हैं। देखिए यहाँ पे गेहूं लगने वाला है, क्योंकि आलू लगना होता तो आलू लग गया होता आलू। और अभी यहाँ पे गेहूँ लगेगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे धान कट रहा है। अभी देखिए दादी यहाँ पे कटवाई चल रही है। इस तरह धूप में देखिए यहाँ पे दादी धान काट रही हैं। अभी चल रहे हैं हम और आगे और दिखाते रहेंगे आपको इसी तरह। तो अगर अभी तक आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक करिए। काफ़ी दिक्कत हो रही है गाड़ी चलाने में हमको, एक हाथ से मोबाइल पकड़े हुए हैं, एक हाथ से गाड़ी चला रहे हैं, बहुत दिक्कत हो रही है। देखिए यहाँ पे लग गया है आलू, अभी यहाँ पे कल ही लगा है आलू। ये देखिए चारों तरफ बांस से वो तार बांध दिया गया है कि जानवर अंदर दिक्कत ना करें आके। और अभी देखिए बगल में कहीं पे धान एकदम हरा है। ये देखिए अभी यहाँ पे धान कच्चा है, पक रहा है और अभी कहीं कहीं पक चुका है।